Driving licence को अप्लाई करने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना है परिवहन। जैसे ही आप परिवहन सर्च करते हैं, आप लोगों को सबसे फर्स्ट नंबर पे परिवहन dot G O V dot in का वेबसाइट मिल जाता है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो आपको सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर ही यहाँ पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखेंगे आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो सबसे फर्स्ट ऑप्शन पे आपको मिलता है ड्राइवर learning licence. ध्यान रखना आपको इसी वाले बटन पे ऑप्शन पर ही क्लिक कर लेना है। अब आपको फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं, सेलेक्ट स्टेट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जिस भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हैं, आप लोग अपने स्टेट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही आप लोग अपने स्टेट को सिलेक्ट करते हैं तो आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग एक लर्नर लाइसेंस के लिए अप्लाई करने वाले हैं, तो सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर ही हम लोग क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर देखेंगे आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो चुका है, जहाँ पर आपको बताया जाता है कि आप लोग driving licence को कितने पार्ट में यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए आपको क्या क्या अपलोड करना है, क्या क्या नहीं अपलोड करना है, सब आपको डिटेल्स यहाँ पर मिल जाते हैं। अगर आप लोग इसे पढ़ लिए हैं तो आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जनरल लिखा गया, तो इसे आप ऐसे ही रहने देंगे। इसे भी दोस्तों आप लोग ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद आप सबमिट के बटन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को इस फॉर्म को पूरा फिल करना होता है। कैसे आपको फिल करना है हम आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको मिलता है आरटीओ ऑफिस, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके अपने आरटीओ ऑफिस को सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपके नज़दीकी में आरटीओ ऑफिस होगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों से पूछा जाता है नेम ऑफ एप्लीकेशन, जिसका भी दोस्तों आप लोग driving licence का फॉर्म अप्लाई कर रहे हो उसका फर्स्ट नेम आप लोग यहाँ पर फिल करोगे, मिडिल नेम यहाँ पर आपको फिल करना है, लास्ट नेम आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आता है रिलेशन। रिलेशन के ऑप्शन पे यहाँ पर सिलेक्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों रिलेशन में आपको father's name, mother's name, husband name, guardian, जिसका भी नेम आपको फिल करना है आप उस पर क्लिक करेंगे। और उसके बाद आप मान लीजिए यहाँ पर फादर्स नेम सेलेक्ट किए हैं तो फादर्स का जो फर्स्ट नेम है आपको यहाँ पर फिल करना है, मिडिल नेम आपको यहाँ पर फिल करना है, लास्ट नेम यहाँ पर फिल करना है। जैसे ही आप यहाँ पर फिल करते हो यहाँ पर फुल नेम रिकॉर्ड ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप नाम फिल करते हो उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है जेंडर। अगर आप किसी महिला का फॉर्म फिल कर रहे हो तो आपको फीमेल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अगर आप लोग किसी पुरुष का फॉर्म भर रहे हो तो यहाँ पर मेल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कैलेंडर के माध्यम से जो भी उसका डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे ही डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर फिल करते हो उसका एज जो भी होता है यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाता है। दोस्तों यहाँ रखा जो भी यहाँ पर रेड कलर का यहाँ पर स्टार बना है उसे आपको भरना है, और जहाँ पर ये रेड कलर का स्टार नहीं उसे आप नहीं भरेंगे तब भी चलेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे बर्थ यहाँ पर दिया गया बर्थ प्लेस, अगर आप लोग इसे ब्लैंक छोड़ देंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो यहाँ पर कंट्री ऑटोमेटिक ले लिए लिया जाएगा। उसके बाद क्वालिफिकेशन, आप लोग क्या क्वालिफिकेशन से अपना Driving Licence बनवाना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं दसवीं का मार्कशीट लगा रहा हूँ तो यहाँ पर मैं दस लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पूछा जाता है ब्लड ग्रुप, अगर आपको अपना ब्लड ग्रुप पता है तो आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे, अन्यथा दोस्तों आप इसे ऐसे ही रहने दे देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे चले आना है और आप जैसे ही नीचे आते हैं तो आप लोग जिसका भी फॉर्म भर रहे हैं उसका mobile number आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर उसका mobile number फिल करते हैं तो अगर आप चाहो तो यहाँ पर आप इमरजेंसी भी नंबर फिल करेंगे, नहीं तो इसे ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके शरीर में कोई भी मार्क होगा तो दोस्तों आपको यहाँ पर लिखना है, अगर नहीं है तो इसे भी आप फिल नहीं करेंगे, यानी कि इसे भी आप ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आ जाता है एड्रेस। दोस्तों यहाँ पर आपका जो स्टेट है ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा, डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पर ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा, तो आपका जो तहसील है आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग अपने विलेज का नाम यहाँ पर फिल कर देंगे, जो भी आपका विलेज का नाम है। हाउस नंबर दोस्तों आप लोगों के आधार कार्ड के लास्ट में वहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद पुलिस स्टेशन जो है आपको यहाँ पर फिल करना है और दोस्तों यहाँ पर लोकल लैंडमार्क आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपसे पिन कोड पूछा जाता है तो आप लोग अपने पिन कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ से पूछा जाता है कि आप लोग इस स्थान पे कब से रह रहे हो, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो इसे फिल करेंगे, अन्यथा इसे आप ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपका ये परमानेंट एड्रेस एक ही है तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करते हैं सेम वही एड्रेस आपको नीचे शो हो जाएगा, ठीक है। ये सब भरने के बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि आप Driving Licence किस किस के लिए बनाना चाहते हो, जैसे कि टू व्हीलर, फोर व्हीलर, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ध्यान रखना आपको सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाता है कि आप किस किस के यहाँ पर Driving Licence बनवाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे सब आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। अब मान लीजिए दोस्तों आपको यहाँ पर टू व्हीलर और फोर व्हीलर को अगर बनाना है तो आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर ली है तो आपको मैं बताता हूँ। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे पहले, ठीक है। वहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है, ये देखिए ये टू व्हीलर का है जो एल एम वी है, ध्यान रखना ये टू व्हीलर का है और जो एम सी डब्ल्यू जी है ये फोर व्हीलर का, ध्यान रखना क्या क्या दोस्तों, L M V two wheeler, M C W G ये फोर व्हीलर, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करते हैं, ध्यान रखना यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले एरो पर क्लिक करना है, ठीक है। एरो पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे वो आप जो हवन जो भी आप वहाँ पर सिलेक्ट करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का आता है, आपको सही के निशान लगाना है, ओके के बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। सेम दोस्तों यही प्रक्रिया से आपको टू व्हीलर और फोर व्हीलर यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जब नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जाता है क्या आपने इससे पहले किसी स्कूल में Driving Licence का ट्रेनिंग लिया है, अगर लिया है दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है और उसका दोस्तों आपको पूरा डिटेल्स भरना पड़ता है, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पर जो आपसे पूछा जाता है अगर आपका कहीं पर भी एक्सीडेंट होता है तो आप लोग अपने पूरे शरीर को डोनेट करना चाहते हो, अगर करना चाहते हो तो आपको यस यहाँ पर टिक करना है, अन्यथा आपको उसे ब्लैंक छोड़ करके इसे दोस्तों आपको जब भी ये आप फील करेंगे तो ध्यान रखना जब भी एक्सीडेंट होगा तो आपका पूरे शरीर यहाँ पर डोनेट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसे आप ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। ध्यान रखना फॉर्म को एक बार ध्यान से मिला लीजिए, उसके बाद ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट के बटन पर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपसे बताया जाता है क्या आप यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहते हो डोनेट वाला ऑप्शन। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर कैंसिल के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। फिर से दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपने जो भी डाटा यहाँ पर फिल किया है, क्या आपको श्योर है कि आपने एकदम बिल्कुल सही डाटा फिल किया? अगर दोस्तों हाँ तो आपको ओके के बटन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं congratulation your application has been submitted successful का एक यहाँ पर नोटिफिकेशन हम लोगों के सामने आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आप लोगों का यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन रेफरेंस यहाँ पर स्लिप आता है आप लोगों के सामने आ चुका है। अब आपको दोस्तों क्या करना है, आप लोगों को ये जो एप्लीकेशन नंबर है इसे आपको कहीं पर भी नोट कर लेना। ध्यान रखना दोस्तों, इसे आप कहीं पर नोट कर लेंगे या तो आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। आपको ध्यान रखना आपको इसे भी डाउनलोड करना है, इसे भी डाउनलोड करना है, उसके बाद ही नेक्स्ट करना है। जब भी आप आरटीओ ऑफिस ट्रेनिंग देने के लिए जाएंगे, यानी कि जब भी आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा दोस्तों, ये सब प्रिंट आपको वहाँ पर दिखाना भी पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए इसे हम लोग यहाँ पर प्रिंट कर लेते हैं, फिर डॉक्यूमेंट में सेव कर लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर जो भी प्रिंट था इसे हम लोगों ने डाउनलोड कर लिया है। अब हम लोगों को दोस्तों नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। ध्यान रखना हम लोगों ने आधा कार्य यहाँ पर कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा और हम लोगों को कार्य करना है। उसके बाद दोस्तों हम लोगों का driving licence के लिए अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। ध्यान रखना सबसे पहले यहाँ पर आपको मिलता है प्रिंट फॉर्म नंबर वन, इसे दोस्तों आपको डाउनलोड्स करना है और भी दोस्तों इसे आपको भरना भी पड़ेगा। ध्यान रखना इसे आपको भरना भी पड़ेगा, कैसे भरना है हम आपको बताएंगे। तो इसे आप लोग सबसे पहले डाउनलोड्स करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे बताया जाता है कि आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों अब डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर अपलोड करना होगा। उसके बाद फोटो अपलोड करना है, उसके बाद फीस ले फीस को यहाँ पर पे करना है, उसके बाद स्लॉट आपको बुक करना है, ठीक है। अब दोस्तों ये सब करने के बाद आपको जो फॉर्म आपको डाउनलोड करने के बाद प्रोसीड के बटन पर क्लिक करना है, लेकिन उससे पहले आपको प्रिंट वाला फॉर्म डाउनलोड्स कर लेना है। तो फाइनली दोस्तों हम लोगों ने वहाँ पर फॉर्म को डाउनलोड्स कर लिया है। अब दोस्तों हम लोग प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड के बटन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर हम लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपका एप्लीकेशन नाम नंबर हो जाता है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, तो आप लोग सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लोग सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपसे बताया जाता है कि आप लोग किस किस के लिए यहाँ पर लाइसेंस बनवा रहे हैं, तो आप ध्यान रखना। उसके बाद आपको दोस्तों ओके के बटन पर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों क्या करना है आपको, जो आपने फॉर्म वन को डाउनलोड किया था उसे आपको जाकर के किसी भी साइबर कैफ़े पे प्रिंट कराना है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप वहाँ पर प्रिंट कराते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर नो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको येस पे क्लिक करना है, फिर नो, यानी कि जितना भी दोस्तों बात है आपको सब पे नो करना है, ठीक है। यानी कि सेकंड वाले ऑप्शन पर सिर्फ आपको यस करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसका एक फ़ोटो यहाँ पर खींच लेना है, ठीक है। प्रिंट का है, प्रिंट में आपको कलम से करना है। उसके बाद प्रिंट का एक फ़ोटो आपको खींच लेना है और उसको दोस्तों कन्वर्ट करना है 200 के बी में, ठीक है। अब दोस्तों जब भी आप उसे वहाँ पर फ़ोटो खींच लेते हैं तो आपको दोस्तों जाना होगा तो उसमें समय लगेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं क्लिक करना। हम लोग जब फिल कर रहे थे तो हम लोग यहाँ पर क्लिक किए थे। अब दोस्तों हम लोगों को एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है।
यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपने जो भी फॉर्म भरा अभी तो उसका एप्लीकेशन का नंबर आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे, डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, इस कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स में फिल करना है, सबमिट के बटन पर आपको क्लिक कर लेना है। प्रोसीड के बटन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। उसके बाद आप सबमिट के बटन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको ओके के बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ओके के बटन पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है। सबसे पहले आप डॉक्यूमेंट्स के टाइप पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जाता है एड्रेस प्रूफ, एज प्रूफ और वन फॉर्म, जो हमने बताया था। एज प्रूफ दोस्तों आपको आधार कार्ड, एड्रेस प्रूफ दोस्तों आप लोगों का आधार कार्ड भी होगा, फॉर्म नंबर वन आपने जो डाउनलोड किया था, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग पहले एज प्रूफ को अपलोड कर देते हैं। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों एज ग्रुप पर जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ पर हम लोगों को सर्टिफिकेट जो दस का था उसे हम लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जहाँ पर भी दोस्तों आपका मार्कशीट है आप लोग वहाँ से चूज करके अपलोड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे हमने जो भी डॉक्यूमेंट्स था सब डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर लिया है। उसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पर फॉर्म को डिटेल को भर लिया है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लिया है। अब हम लोगों को सिग्नेचर और फोटो को अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टिक करना है। उसके बाद आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर बताया जाता है कि आप कितने स्टेप में यहाँ पर फोटो को अपलोड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप लोग सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके फोटो अपलोड करेंगे। यहाँ से दोस्तों आप लोग अपने सिग्नेचर को अपलोड करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग अपलोड कर लेते हैं। उसके बाद सिंपली दोस्तों यहाँ पर जो हमने चूज किया उसके बाद आपको अपलोड एंड व्यू फाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आप लोगों को इनका फोटो और सिग्नेचर दिख गया है। उसके बाद आपको नीचे चले आना है। उसके बाद जैसे ही आप दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिलता है सेव फोटो एज सिग्नेचर, ठीक है। तो दोस्तों आपको सेव फोटो एज सिग्नेचर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद सिंपली दोस्तों आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर सबसे लास्ट में आपको नेक्स्ट का बटन जो दिख रहा था, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। जैसे ही दोस्तों आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हम लोगों ने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लिया, सिग्नेचर अपलोड कर लिया। अब हम लोगों को दोस्तों यहाँ पर पेमेंट्स करना है, ठीक है। पेमेंट्स करने के लिए दोस्तों आपको प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आप लोगों को मात्र साढ़े तीन सौ रुपये यहाँ पर पेमेंट कटाना है, ठीक है। कैसे कटाना है चलिए आपको बताते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको मिलता है सिलेक्ट का ऑप्शन, तो आप लोग सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ये कैप्चा कोड आपको दोस्तों यहाँ पर फिल करना है, यहाँ पर जो आपको दिख रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पे नाउ के ऑप्शन पर ही क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर टिक करना है, ठीक है।
और उसके बाद जैसे टिक करते हैं प्रोसीड फॉर पेमेंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ से आप जिससे भी चाहो उससे पेमेंट आप कर सकते हो, नेट बैंकिंग से कर सकते हो दोस्तों। अगर आपको डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है तो आपको नीचे वो ऑप्शन मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग पेमेंट करेंगे। ध्यान रखना पेमेंट करने के बाद आपको बिल्कुल भी रिफ्रेश नहीं करना है। अगर दोस्तों आप रिफ्रेश करते हैं तो आपका पेमेंट कट के वहीं पर बच जाएगा, ठीक है। तो आपको रिफ्रेश नहीं करना है, आपको सिर्फ वेट करना है। चलिए यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल कर दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पर सक्सेसफुल पेमेंट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों क्लिक here print receipt के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। आपको दोस्तों इसे डाउनलोड्स करना होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और इसे प्रिंट को रिसिप्ट को डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद प्रिंट रिसिप्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर तो फाइनली दोस्तों हमने इस रिसिप्ट को डाउनलोड्स कर लिया। आप भी डाउनलोड्स कर लीजिए। जब भी आप आरटीओ ऑफिस जाएंगे तो दोस्तों आपको इसे ले जाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर लिए हैं। एप्लीकेशन का नंबर आपका आ जाता है, आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ से हम लोगों को स्लॉट बुक करना है। उसी तारीख को दोस्तों हम लोगों को अपने आरटीओ ऑफिस पे जाना है। वहाँ पर दोस्तों हम लोगों का एग्जाम होता है, ठीक है। तो चलिए प्रोसीड के बटन पर हम लोग क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम लोग सबसे पहले यहाँ पर स्लॉट बुक कर लेते हैं। तो चलिए हम लोग नीचे स्क्रॉल करके आते हैं। जैसे ही आप लोग नीचे स्क्रॉल करके आते हैं प्रोसीड टू बुक के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं फिर से आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो यहाँ पर दोस्तों रेड कलर का है, ठीक है। तो दोस्तों वहाँ पर यानी कि जो रेड कलर का है यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिलेगा। और जो दोस्तों यहाँ पर रेड, यहाँ पर देखिए ग्रीन कलर का यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर अपॉइंटमेंट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों बुक स्लॉट के ऑप्शन पर हम लोग क्लिक कर लेंगे। सिंपली दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखें कि 30 तारीख जो 30 सितंबर है यहाँ पर हम लोगों का स्लॉट खाली है ग्रीन कलर पे। उसके बाद नीचे आप जब आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों टाइमिंग दिख रहा है कि आपको कितने बजे से कितने बजे तक जाना है, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर साढ़े बारह बजे से ढाई बजे के बीच में जा कर के अपना एग्जाम दे करके आएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको बुक स्लॉट के ऑप्शन पर ही क्लिक कर लें। दोस्तों आप लोग देखेंगे आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपने जो भी mobile number यहाँ पर रजिस्टर किया था उसी पे ओटीपी जाएगा, आपको ओटीपी को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद कंफर्म टू स्लॉट बुकिंग के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप कंफर्म टू स्लॉट बुकिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको फिर से स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आप लोगों का स्लॉट बुक हो चुका है, तो आपको इसे प्रिंट करके पीडीएफ में सेव कर लेना है। ध्यान रखना आप जिस भी तारीख को स्लॉट बुक किए हैं आपको उतने बजे से उतने बजे के बीच में अपने आरटीओ ऑफिस पहुंच करके अपना एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमने प्रिंट कर लिया है। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हैं आपको फिर से नीचे स्क्रॉल करके चले आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है कि आप लोगों का यहाँ पर फॉर्म जो है सक्सेसफुल यहाँ पर वेरिफिकेशन हो चुका है, ठीक है। बस दोस्तों आपको इतना ही यहाँ पर एप्लीकेशन को भरना होता है। उसके बाद दोस्तों जब भी आपने स्लॉट बुक किया है आपको अपने आरटीओ ऑफिस में जाना होता है और वहाँ से दोस्तों आप लोगों को अपना एग्जाम देना पड़ता है। देखिए यहाँ पर सक्सेस सक्सेस कंप्लीट सब आ चुका है, ठीक है।
दोस्तों अगर आपको कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम या फिर समस्या आ रही है अपने driving licence से लेकर के, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, जहां दोस्तों आप लोग संपर्क कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग driving licence का ऑनलाइन एग्जाम देना चाहते हो अपने स्मार्टफोन से, उस पर भी दोस्तों मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जा करके आप लोग इस वीडियो को देख करके अपने driving licence का एग्जाम दे सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।